हेलो बच्चो आज हम क्लास थर्ड की EVS की वर्कशीट 3 करेंगे बच्चो इस वर्कशीट में आपके पर्यावरन अध्धन की बुक का पार्ट 3 पानी रे पानी के कोशन्स दिये गए हैं फर्स्ट कोशन है हमें अपने दैनिक जीवन में पानी की अवशक्ता होती है नीचे दिये गए चित्रों के अधार पर सही शब्चुनकर लिखे हमें इस कोशन में बॉक्स में कुछ हिंट दे रखे हैं जैसे खाना बनाना, कपड़े धोना, नहाना, बागवानी, पीने के लिए और सफाई इन शब्दों को हमें सही चित्रों के नीचे लिखना है जैसे पहला जो चित्र है उसमें लड़की पानी पी रही है, यानि पानी का प्रयोग पीने के लिए होता है दूसरा जो चित्र है उसमें पोधों में पानी दे रहा है एक आदमी तो इसका मतलब हुआ पानी का प्रयोग बागवानी में भी होता है तीसरे चित्र में खानव बनाने के लिए पानी का यूज होता है ये दिखा रखा है तो इसका मतलब इस चित्र के नीचे हम लिख देंगे खाना बनाना अगले चित्र में बच्चा नहा रहा है यानि पानी का प्रयोग नहाने के लिए भी किया जाता है अगले चित्र में कपड़े धो रहा है एक आदमी इसका मतलब कपड़े धोने में भी पानी का प्रयोग होता है अगले चित्र में सफाई के लिए पानी का प्रयोग होता है ये दिखा रखा है इसका मतलब हुआ इसके नीचे हम सफाई लिख देंगे इन सभी कामों के लिए पानी का प्रयोग किया जाता है सही विकल्प चुनकर खालिस्तानों को भरिये पहला खालिस्तान है डैश पानी का स्त्रोथ है क्या पानी का स्त्रोथ है नदी या पानी से भरी बाल्टी नदी पानी का स्त्रोथ है यानि नदी से हमें पानी मिलता है इसलिए यहाँ पर नदी आएगा नेक्स्ट खालिस्तान है फ्रिज से बाहर रखने पर बरफ डैश में बदल जाती है भाप में या पानी में जब हम फ्रिज से बरफ को बाहर लिकालते हैं तो वो पानी में बदल जाती है पिगल कर तो इस खालिस्तान में पानी लिखेंगे Next, सबजी धोने के बाद बचे हुए पानी को डैश चाहिए क्या करना चाहिए सबजी धोने के बाद बचे पानी को पोधों में डालना चाहिए नाली में फैकना नहीं चाहिए पोधों में डाल देना चाहिए यानि उसका दुबारा से प्रयोग करना चाहिए नेक्स है पानी गरम करने पर डैश में बदल जाता है भाप में या भरफ में? भाप में बदल जाता है जब हम पानी को गरम करते हैं उबालते हैं तो वो भाप में बदल जाता है नेक्स्ट है दिल्ली डैश नदी के किनारे स्थित है कौन सी नदी के किनारे स्थित है नर्मदा या यमना यमना दिल्ली यमना नदी के किनारे स्थित है थर्ड कोश्चन है इन कामों को करने के लिए आपको कितना पानी चाहिए होगा मग भर कर पानी चाहिए होगा या बाल्टी भर कर पानी चाहिए होगा वो हमें बताना है जैसे कपड़े धोने के लिए तो कपड़े धोने के लिए हमें बाल्टी भर पानी की जरुरत पड़ेगी नेक्स्ट है दाथ साफ करने के लिए दाद साफ करने के लिए मग भर पानी की जरूरत पड़ेगी नहाने के लिए नहाने के लिए भी बाल्टी भर पानी की जरूरत पड़ेगी आटा गुनने के लिए आटा कम पानी में गुनदा जा सकता है इसलिए मग भर पानी की जरूरत पड़ेगी नेक्स्ट पीने के लिए पीने के लिए अगर हम एक बार में पीएंगे तो मग भर पानी की जरूरत पड़ेगी बार बार पीते हैं पूरा दिन पीएंगे तो बाल्टी भर पानी की जरूरत पड़ेगी फोर्थ कोर्शन है बॉक्स में कुछ जल स्त्रोत दिये हुए है उन्हें तालिका में उचिस्तान पर लिखे हमें बॉक्स में कुछ शब दिये हुए है जैसे जील, नल, नदी, नहर, कुवा, जर्णा, तांका और सागर हमें बताना है कौन से जल स्त्रोत मानव निर्मित है और कौन से प्रकृतिक है प्रकृतिक मतलब हमें प्रकृति नहीं दिये है और मानव निर्मित मतलब हमने उन्हें बनाया है जैसे नल, नहर और टांका हमने बनाए हैं इसलिए ये मानव निर्मित वाले कॉलम में आएगा प्रकर्तिक में आएगा जील, नदी, कुवा, जर्णा और सागर सागर मतलब समुद्र इन सारी जो जल स्त्रोत है उन्हें प्रकर्ति ने हमें दिया है हमने बनाया नहीं है फिफ्थ कोशन है घर पर पानी की बचत के बारे में परिवार के सदस्यों से चर्चा करो और कोई तीन उपाए लिखो हमें तीन उपाए लिखने हैं कि हम कैसे पानी को बचा सकते हैं पहला है दाड़ी बनाते समय, ब्रश करते समय, सिंक में बर्तन धोते समय, नल तभी खोले जब सचमुझ पानी की जरूरत हो अगला उपाय है नहाते समय शावर की जगा बाल्टी या मक्का प्रयोग करे नेक्स्ट है जहां कहीं भी नल या पाइप लीग करे तो उसे तुरन ठीक करवाओ इन तरीकों से हम पानी को बचा सकते हैं सिक्स्त कोशन है चित्रों के साथ सही मिलान करो हमें कुछ जल स्त्रोत दिये गए हैं यानी हमें पानी कहां से प्राप्त होता है ये दिखाया गया है हमें सही मिलान करना है जैसे कुआ कुए के चित्र से कुए को मिला दो जो परपल लाइन से मैंने मिला रखी है जर्णा, जर्णे को मैंने green line से मिला रखा है समुंद्र, समुंद्र को red line से मिला रखा है और नदी को blue line से मिला रखा है मैंने Next question है, क्रिया क्लाप हमें एक activity करनी है जो हमें चित्र दिये गए है उन्हें हमें copy में बनाना है और उसमें रंग भरना है पहला चित्र है बाल्टी का और दूसरा चित्र है मठके का तो बच्चों ये थी हमारी Class 3 की EBS की वर्कशिट 3 आप अमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूले ताकि जब भी हम वीडियोज डाले आपके फोन में नोटिफिकेशन आ जाए